आज के वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए है एक स्वाधिश्ट और सेहत मन अर्भी की सबजी की रेसिपी इस वीडियो में हम आपको step by step सारे प्रोसेस बताएंगे जिससे आप घर पर आसानी से अर्भी की सबजी बना सकेंगे तो चलिए शुरू करते हैं इसके लिए हम सबसे पहले 500 ग्राम अर्भी लेंगे और इसे कूकर में बॉयल करेंगे बॉयल करने के लिए हम अर्भी को कूकर में डालेंगे और इसमें लगभग 300 मल पानी डालेंगे और इसे एक सिटी लगने तक बॉयल करेंगे एक सीटी आने के बाद हम गैस की फ्लेम को लो कर लेंगे और इसे 8-10 मिनट तक लो फ्लेम पे बॉयल करेंगे 10 मिनट बाद गैस की फ्लेम को आफ कर देंगे और इसे ठंडा होने के लिए रख देंगे 10 मिनट बाद कूकर ठंडा हो चुका है और सारे इस्टीम निकल चुकी है, अब हम कूकर का ढखकन खोल कर चेक करेंगे की अरवी अच्छे से हो चुकी है की नहीं, इसके लिए एक अरवी को निकाल कर उंगलियों से दबा कर इस तरह से चेक करेंगे की ये सौफ्ट हो चुके ह है कि नहीं तो देखिए यह सानी से दब जा रहा इसका मतलब यह अच्छे से बौल हो चुका है जैसे हम आलू को करते हैं वैसे ही इसको भी बॉल करना है जैसे कि बॉल हो चुका है तो हम इसे एक प्लेट में निकार लेंगे और इससे हम बिलकूल ठंडा कर लेंगे तो देखिए मैंने इसे ठंडा कर लिया है अब हम इसके चिलके उतार लेंगे तो देखिए मैंने चिलके उतार लिये हैं अब हम इन्हें लंबे लंबे टुकडों में कट करेंगे इस तरह से आप इन्हें किसी भी शेप में काट सकते हैं लेकिं ये लंबे लंबे टुकडों में अच्छे लगते हैं इन्हें कट करने के बाद हम एक पैन में 2 टेबल स्पून सरसो तेल डाल कर तेल को मीडियम फ्लेम पे 1 मिनट तक गरम कर लेंगे आप सरसो तेल की जगा कोई भी वेजडेबल ओयल यूज़ कर सकते हैं तेल गरम करने के बाद हम इसमें 1 टीजपून जीरा और 1 टीजपून मंगरेल डाल कर मिक्स करेंगे जब जीरा चटक ने लगी तो इसमें कटे हुई 2 मीडियम साइज की प्याज डाल कर इसे मिक्स करेंगे और फिर इसमें बारी कटे हुई 2 हरी मिश डाल कर प्याज को मीडियम फ्लेम पे गोल्डन ब्राउन उने तक बुनेंगे तो देखिए प्याज golden brown हो चुका है अब हम गयस की flame को low कर लेंगे और फिर इसमें half teaspoon नमक, half teaspoon गरम मसाला, one teaspoon धनिया पौडर, half teaspoon हल्दी पौडर, half teaspoon लालमिच पौडर और ग्रेट की हुई 6-7 लेसुन की कलिया और ग्रेट किया हुआ एक इंच अद्रक का टुकुरा डालेंग और इसमें two tablespoon पानी डाल कर mix करेंगे, mix करने के बाद हम गयस की flame को medium कर लेंगे और इसमें boil किये हुए अर्भी को डालेंगे और इन्हें mix करेंगे, ध्यान रहे हमारे अर्भी boiled है तो इसे carefully mix करेंगे, नहीं तो यह mash हो सकते हैं, अब हम इन्हें 8-10 मिनट तक medium flame पे बिना ठक के भुनेंगे, हमें इन्हें तब तक भूनना है जब तक यह अर्भी हलका golden brown न हो जाए, हमें इन्हें आदे से एक मिनट पे चलाते रहना है, ध्यान रहे हमें इन्हें हलके हातों से ओलट पलट कर चलाना है, नहीं तो यह अर्भी तूट सकते हैं, 8 से 10 मिनट बार देखिए, अर्भी golden brown हो चुकी है, अब हम गयस की flame को आफ कर देंगे, और इसमें 1 टेबले स्पून धनिया की पत्यां डाल कर मिक्स करेंगे, और फिरे से एक प्लेक में निकाल लेंगे, तो हमारी लाजवाब अर्भी की सब्ची बनकर बिल्कुल त्यार है, आप इसे रोटी या पराथी के साथ खा सकते हैं, अगर ये वीडियो पसंद आई होते से लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस करतें, ताकि हमारे अग्रे वीडियो की नोटिफिकेशन आपको जल्दी जल्दी मिल जाए, मिलते हैं एक नए वीडियो में नए रेसिपिकी साथ, तब तक के लिए, बावाई